हलो फ्रेंस आप सभी का स्वागत है फ्रेंस आप सभी को आज बताने वाले हैं कि बोर्ड के एक्जाम में जीवन परचे किस प्रकास लिखे ताके एक्जामलर जो है आपका एक नमबर भी न काटे आप सिर्फ वीडियो को लास तक देखिए आपको समझ में आ जाएगा कि बो सभी को बता दें कि आप इस तुलसी दाज जी का जीवन परचे किताब से 15 इस्टार्ट करेंगे देखेंगे तो बहुत ज्यादा बड़ा लिखा गया जिससे आप याद भी नहीं कर पाएंगे लेकिन यहांपर आप सभी को तुलसी दाज जीवन परचे बहुत संचिप में लिखें सिर्फ इसे देख कि अपने कापी पर एक बार इसे लिख लीजिए आपको तुलसी दाज जी का जीवन पर्चे लिखते लिखते याद हो जाएगा इतना संचिप्त में लिखा गया है चले फ्रेंस बताते हैं को कि आप बूड के एक्जाम में जीवन पर्चे कैसे लि जन्म अस्थान उनके मादा का नाम उनके पीता का नाम गुरु का नाम उनकी पर्मुक रचनाय संचिप्त में लिख दीजिएगा जैसे यहां पे लिखा गया है पहले पेज पे तो यही लिखिएगा यहां प्लिका जण्म जैसे जन्म हुआ था तुलसी दाज जी का 1532 में उनकी मिरित्यू का भूइती 1623 में जन्मस्थान लिखिया गैंगे जन्मस्थान उनका था राजा पूरुड इत्र परदेश में हुआ था मथा का नाम उनका था हुलसी अब पीता का नाम लिखिया है, पीता का नाम आत्मा राम दूबय था, गुरु का नाम नरहरी दास था, पत्नी का नाम लिख दीजिएगा, रतनावली, उनकी परमुक कुछ रचना है, दो, चार, पांच, जितने याद हों यहाँ पर लिख सकते हैं, इनकी रचना है, राम चर डालिएगा अगले पेज पे यहां लिखेगा और बहुत संचिप्त में लिखे हैं बस देखे लिजी एक बार तुलसी दास का जन चित्र कूट जीले के राजापूर नामक गाहों में सन 1532 में देखिए यहां पर जो रहेगा 1532 इसे ब्लैक पैंस लिखेगा ठीक है 1532 को ब्लै के कर इनके माता पिठा ने इनके त्याक दिया था नर्रीडास ने इनकगा पालन्क पोंशर किया था का नामक बिद्वान इने वेद्व पुराणों अधी-ग्रंथों का ज्ञान कराया था ठीक है अब इनका विवाज हुआ तो किस से हुआ था इसके बारे में लिखे इनका विवाज हुआ था रतनावली से हुआ था इनका जीवन जो है अधिक कहां पर पिता था कासी आयोध्या चित्रपूर्ट में अधिक ब्यातीत हुआ इनकी मिर्त्युकाशी के असी घाट पर सन 1623 इसवी में हुआ था यह हो गया इनका जीवन परचे पहले पेश पर संशित परचे लिखे दूसरे पर जीवन परचे आपको इस प्रकास लिखना है जैसे बता है यदि इस प्रकास लिख देते हैं तो आपको एक्जामर पूरा न नंबर है यहां पर रचना लिखेंगे जैसे राम चुरित मानस विने पत्रिका कवितावली गितावली दोहावली चरपांच आप इनकी रचनाएं लिखे दिएगा बस इतना ही इनका है जीवन परचे आप इस तरह बोड की एक्जाम में लिखेगा पूरा नंबर मिलने वा इसी प्रकास से बोड की एक्जाम में लिखेगा जीवन परचे आपको बोड की एक्जाम में पांच नंबर का आता है टोटल पांच नंबर आपको मिल जाएगा ठीक है तो फ्रेंस आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल पे नए है तो चलब को सब सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को सेर करें